आज हम बनाएंगे मोस्ट ट्रेंडी ये प्लेटेड टॉपर डिज़ाइन। इसकी कटिंग और स्टिचिंग जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, इस टॉपर डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने ये दो मीटर बॉर्डर वाला कपड़ा लिया है। देखिए इसमें ये यहाँ पर साइड में बॉर्डर दी गई हुई है। और फ्रेंड्स ये फैब्रिक मेरे बुटीक का है। अगर आप भी इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करें। अब कटिंग से पहले इस कपड़े में से हमें बॉर्डर को अलग करना है। अब सबसे पहले इस कपड़े में से हम बैक पैनल को कट करेंगे। कपड़े को पूरा खोल दें। अब इसे हम इस तरीके से साइज़ के हिसाब से चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। इसे मैंने करीब 12 इंच तक फोल्ड किया है। ये 39 इंच हिप्स साइज़ के हिसाब से मैंने फोल्ड किया हुआ है। अब इसकी जो लंबाई है वो है 29 इंच, उसमें एक इंच ऐड करके 30 इंच लंबा यहाँ से कपड़ा हमें अलग करना है। देखिए चौड़ाई और लंबाई के हिसाब से मैंने कपड़ा इसमें से अलग कर लिया है। अब हम मेज़रमेंट के हिसाब से यहाँ निशान लगाएंगे। बंद वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखा है। अब देखिए यहाँ शोल्डर लाइन हम सवा सात इंच लेंगे। उसके बाद हमें आधा इंच ड्रॉप करना है शोल्डर स्लोप के लिए। उसके बाद आर्म होल लेंथ हम फिर से सवा सात इंच पे निशान लगाएंगे। अब यहाँ चेस्ट लाइन है सैंतीस, उसका हम चौथा भाग करके सिलाई का ऐड करेंगे। अब शोल्डर लाइन से करीब चौदह इंच नीचे आएगी वेस्ट लाइन। वेस्ट लाइन की साइज़ है बत्तीस, उसका भी हम चौथा भाग करेंगे और उसमें भी सिलाई का ऐड करेंगे। दोनों निशानों को इस तरीके से मिला लें और आगे की तरफ इस तरीके से ए शेप में निशान लगा दें। अब यहाँ से हम आर्म राउंड का शेप देंगे। यहाँ गले की चौड़ाई तीन इंच पे निशान लगाएंगे और जो आधा इंच हमने ड्रॉप लिया है उसको इस तरीके से गले के निशान तक मिला लें। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये बैक पैनल की कटिंग हो चुकी है। अब फ्रंट पैनल में जो हम पैटर्न बनाएंगे उसके लिए हमें पहले योक को कट करना है। योक के लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है। फोल्ड करने के बाद इसकी चौड़ाई है चार इंच और लंबाई मुझे यहाँ पर योक की रखनी है तेरह इंच, तो हम तेरह इंच पे निशान लगा देंगे। यू शेप में योक का निशान लगाएं। देखिए जैसे मैंने दिखाया है इस तरीके से यू शेप में निशान लगा दें। अब यहाँ हम गले के लिए निशान लगाएंगे। गले की चौड़ाई हम तीन इंच रखेंगे।
गले की लंबाई हमें साढ़े छः इंच लेनी है। चार इंच तक यहाँ पर इस तरीके से राउंड नेक का शेप दें और उसके बाद हम यहाँ पर इस तरीके से वी में निशान लगाएंगे और योक कट करेंगे। बाकी बचे हुए कपड़े को चौड़ाई में फोल्ड करें और जहाँ से हमने बैक पैनल काटा था वो जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे हटा दें। अब इस फोल्ड किए हुए कपड़े पर हम बैक पैनल को सेट करेंगे। हमें यहाँ से फ्रंट पैनल को कट करना है। देखिए, फ्रंट पैनल के लिए बंद वाली साइड मैंने करीब साढ़े चार इंच एक्स्ट्रा लिया है। साढ़े चार इंच एक्स्ट्रा रखकर और बाकी सेम कटिंग कर लें। देखिए, जो एक्स्ट्रा है वहाँ पर एक बार इस तरीके से निशान लगा दें। निशान लगाने के बाद जो हमने योक कट किया है उसको इस तरीके से सेट करें और योक का निशान इस कपड़े के ऊपर भी लगाएं। देखिए, यू शेप में हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। निशान लगाने के बाद इस यू शेप को आगे की तरफ इस तरीके से बढ़ा दें। अब इस निशान के बाद हम करीब आधा इंच सिलाई का एक्स्ट्रा रख के और बाकी कपड़ा कट कर लेंगे। इस तरीके से हमें फ्रंट पैनल की कटिंग करनी है। यहाँ फ्रंट पैनल में हम फ्रंट आर्म राउंड की भी कटिंग कर लेंगे। करीब पौन इंच तक अंदर की तरफ डीप कटिंग कर लें। फ्रंट पैनल और बैक पैनल कट हो चुका है। अब देखिए, फ्रंट में से जो हमने योक की कटिंग की है उसके ऊपर ही पेस्टिंग पेपर को चिपकाना है। इसमें भी हमें सिलाई का एक्स्ट्रा रख के और बाकी कपड़ा कट करना है। इस तरीके से हमारा पूरा पैटर्न तैयार होगा। देखिए, फ्रंट पैनल में जब हम इस यू शेप वाले योक को जोड़ेंगे और इस तरीके से बीच में प्लेट्स बनाएंगे तो टॉपर का डिज़ाइन इस तरीके से तैयार होगा। अब हम स्लीव्स कट करेंगे। स्लीव्स के लिए मैंने ये फोर फोल्ड कपड़ा लिया हुआ है। स्लीव्स की चौड़ाई मैंने दस इंच ली है। स्लीव्स की लंबाई साढ़े पंद्रह इंच ली है। यहाँ मैं प्लेटेड स्लीव्स बनाऊंगी। स्लीव्स का जो खुला हुआ साइड है वहाँ चार इंच पे निशान लगाएं और स्लीव कैप का इस तरीके से निशान लगा दें और इसकी कटिंग कर लें। कटिंग करने के बाद इस तरीके से करीब एक इंच तक फ्रंट कटिंग करें।
स्लीव्स में मैं ये बॉर्डर लगाऊंगी जो हमने सबसे पहले कट किया था। साइज़ के हिसाब से इस बॉर्डर को लें और इस तरीके से प्लेट्स बनाकर यहाँ बॉर्डर को हम बाद में अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से स्लीव्स का पैटर्न तैयार होगा। अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्लीव्स को रेडी कर लेते हैं। यहाँ स्लीव्स के बिल्कुल बीच में हमें गैदर्स बनाने हैं। गैदर्स या प्लेट्स जो भी आपको इजी लगता है वो बनाएं। अब देखिए इस तरीके से मैंने गैदर्स बना लिए हैं। अब यहाँ बॉर्डर लगाने के लिए बॉर्डर की सेम साइज़ की पट्टी लें और बॉर्डर को एक साइड से सिलाई करके और बंद कर लें। अब स्लीव्स को तैयार करने के लिए देखिए स्लीव्स को मैंने सीधा रखा है। इस बॉर्डर को भी इस तरीके से सीधा करें और उसके ऊपर स्लीव्स को रखें। अब यहाँ से सिलाई करके इन दोनों को एक साथ जोड़ दें। बॉर्डर को यहाँ पर जोड़ने के बाद अब हम इस बॉर्डर को आगे की तरफ घुमाएंगे और ऊपर की तरफ से भी इस तरीके से फोल्ड करके और यहाँ सिलाई करेंगे। बॉर्डर के दोनों तरफ इस तरीके से सिलाई करें और स्लीव्स को तैयार करें। अब यहाँ ऊपर भी मैंने करीब एक इंच चौड़ाई में ज़्यादा स्लीव्स ली है, तो उसके एक इंच तक हम इस तरीके से गैदर्स बना लेंगे। दोनों स्लीव्स को हम इस तरीके से तैयार कर लेंगे। अब योक के लिए सेम साइज़ का कपड़ा लें, उसके ऊपर इस योक को रखें और यहाँ नेक को स्टिच करें। स्टिच करने के बाद यहाँ आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखें और बाकी कपड़ा इस तरीके से कट करें। पूरे राउंड नेक पर भी छोटे कट लगा दें और जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है इस तरीके से कट कर लें। अब हम योक को सीधा कर लेंगे। कोनों को अच्छे से बाहर निकालें और इस योक को सीधा करके और एक बार आयरन करें। योक तैयार हो चुका है। अब योक के बिल्कुल सेंटर में एक कट लगा दें। अब देखिए जो फ्रंट पैनल हमने कट किया है वहाँ पर गैदर्स कैसे बनाने हैं। योक को अच्छे से सेट करें। देखिए जो गोलाई वाला हिस्सा है उसको छोड़ते हुए उसके बाद हम यहाँ पर गैदर्स बनाएंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से छोटे कट लगा दें अब बीच वाला जो हिस्सा है वहाँ पर हम गैदर्स या प्लेट्स बनाएंगे। आपको जो भी इजी लगता है वो बनाएं। यहाँ पर मैं मशीन से गैदर्स बना रही हूँ। जहाँ पर हमने दोनों साइड कट लगाए हैं वहाँ तक उसके बीच में मैंने गैदर्स बनाए हैं। एक बार इसको भी अच्छे से आयरन कर लें। अब हम योक को यहाँ पर फिक्स करेंगे। इसके लिए योक के जो साइड है पहले हम वहाँ पर सिलाई करेंगे। देखिए एक साइड पहले यहाँ पर योक को सिलाई करके और दोनों को एक साथ जोड़ दें। योक के एक साइड सिलाई करने के बाद अब इसको हम दूसरी साइड भी सिलाई लगाएंगे इसी तरीके से। यहाँ मैंने करीब आधा इंच एक्स्ट्रा कपड़ा सिलाई के लिए रखा था, तो आधा इंच हमें सिलाई में दबाना है। अब देखिए दोनों साइड जोड़ने के बाद अब बीच वाला हिस्सा हम यहाँ पर जोड़ेंगे। अब बीच वाला हिस्सा हम इसलिए बाद में जोड़ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जैसे कपड़ा कम या ज़्यादा होता है तो यहाँ पर एडजस्ट करने में आपको आसानी रहेगी। अब देखिए यहाँ पर जो गोलाई वाला हिस्सा है वहाँ पर छोटे कट लगाएं और इसको गोलाई में घुमाते जाएं और इस यू शेप वाले योक पर इस top वाले कपड़े को इसके साथ फिक्स कर लें। देखिए इस तरीके से फ्रंट पैनल तैयार हो चुका है। अब इस योक को हाईलाइट करने के लिए मैंने यहाँ पर कॉटन लेस ली है। पूरे यू शेप में इस तरीके से इस लेस को लगा दें। लेस के एक साइड सिलाई लगाने के बाद उसके दूसरे साइड भी सिलाई लगा दें और इसको अच्छे से यहाँ पर बिठा दें। अब जो बैक पैनल है उसको हम तैयार करेंगे। बैक पैनल में मैंने करीब दो इंच लंबा यहाँ पर नेक कट किया है। बैक और फ्रंट को आमने सामने रखें और यहाँ से शोल्डर लाइन से इन दोनों को जोड़ दें। बैक नेक की जो पट्टी है वो मैंने आगे की तरफ इस तरीके से घुमा कर और यहाँ पर सिलाई की है। देखिए शोल्डर लाइन कुछ इस तरीके से जुड़ेगी। दोनों साइड की शोल्डर लाइन जोड़ने के बाद अब हम यहाँ पर स्लीव्स लगाएंगे। स्लीव्स लगाने के टाइम ये ध्यान रखें कि स्लीव्स की जो फ्रंट कटिंग है और top की जो फ्रंट कटिंग है दोनों आमने सामने होनी चाहिए।
दोनों स्लीव्स इस तरीके से लगाने के बाद अब हम टॉपर के साइड्स बंद करेंगे, जितना भी आपने सिलाई का लिया हो। देखिए यहाँ मैंने करीब डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया था, तो डेढ़ इंच हमें अंदर सिलाई में दबाना है। स्लीव से लेके बिल्कुल एंड तक टॉपर के दोनों साइड्स बंद कर लें। साइड्स बंद करने के बाद अब देखिए इस top को इस तरीके से फोल्ड करें और यहाँ से करीब डेढ़ इंच तक राउंड में कटिंग करें। अब हम इस top को नीचे से एक इंच तक इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। प्लेटेड top design तैयार हो चुका है। ये स्विंग आइडिया आपको कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you watching for this video.